नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। रविवार के दिन गाय को खिला दें रोटी के साथ ये एक चीज़, गरीबी भूल जाएगी आपके घर का रास्ता। दोस्तों, हमारे शास्त्रों में क्या होता है, गाय को माता के रूप में हम पूजते हैं, पर आज के समय में ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है। आज की जो यंग जनरेशन है, जो युवा पीढ़ी है, इस बात पर ध्यान नहीं देती और ज़्यादातर इन बातों को अंधविश्वास बना करके इग्नोर कर देती है। पर आपको हम बता दें कि आज का युवा वर्ग जो गाय के सिवा कुत्तों को पालना ज़्यादा पसंद करते हैं, उन सभी को एक छोटी सी बात आज हम बताते हैं कि अगर आपके घर पर गाय है, आपके अंदर गाय के प्रति भक्ति है, श्रद्धा है या गौ माता के प्रति श्रद्धा है, तो वो आपके घर से बहुत सारी नेगेटिव एनर्जी को दूर करने की शक्ति रखती है। भगवान श्री कृष्ण ने भी इंद्र पूजा को बंद करवाकर गौ माता की पूजा प्रारंभ करवाई थी, क्योंकि गाय को प्रत्यक्ष देवता मानते हैं। गाय का दूध हो या गाय का गोबर हो, गोमूत्र हो, घी हो, सभी में बहुत सारे औषधि गुण पाए जाते हैं और जो भी व्यक्ति इनका उपयोग करता है वो कई तरह से बीमारियों से बचा रहता है। जिस घर में गाय रखी जाती है वहाँ कभी भी वास्तु दोष उत्पन्न नहीं होता। घर में सुख शांति का वास होता है और पुराणों में, पुराणों के अनुसार गौ में सभी देवी देवताओं का वास होता है। गाय को कभी भी सताना नहीं चाहिए, उनको झाड़ू आदि से मारना नहीं चाहिए। उनकी हत्या करना या नरक के द्वार के बराबर माना जाता है। माना जाता है कि मनुष्य को अनेक जन्मों के दुख से छुटकारा गौ माता ही दिलाती हैं। अगर आप उन्हें कष्ट पहुंचाते तो अनेक जन्मों तक दुख भोगने पड़ते हैं। अगर हम साइंस की माने तो वैज्ञानिक भी कहते हैं कि गाय एकमात्र ऐसा प्राणी है जो ऑक्सीजन ग्रहण करता है और ऑक्सीजन छोड़ता है, जबकि मनुष्य सहित सभी प्राणी ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। पेड़ पौधे ठीक इसका उल्टा करते हैं। दोस्तों, गाय में माना जाता है गौ माता, गाय को हम गौ माता के रूप में पूजते हैं। मनुष्य को मरने के बाद उसे बैतरणी नदी पार कराती हैं गाय गौ माता, ये भी कहा जाता है। बैतरणी नदी यानी नरक तक पहुंचाने के लिए जो नदी होती है उसको पार करना हो तो अगर जीवन में आपने गौदान किया हो या गौ सेवा किया हो तो आपको उस नदी को पार करना पड़ता है। भारत में तो गौ माता को हम देवी का दर्जा देते हैं और दीपावली के दूसरे दिन गोवर्धन पूजन के अवसर पर भी गौ माता का विशेष पूजा होता है। उनको मोरपंख आदि से श्रृंगार किया जाता है। अथर्ववेद में बताया गया कि गाय समृद्धि का मुख्य स्रोत है। समृद्धि के साथ साथ धन के देने वाली भी माता जात, माना जाता है। धन देने वाली माता धन का स्रोत है। गाय को जननी कहा गया है। गाय के दूध से बहुत तरह के उत्पादन बनाए जाते हैं। गोबर से ईंधन और खाद्य मिलता है। इनकी मूत्र से दवाई और उर्वरक बनते हैं। इसलिए सिर्फ पूजनी ही नहीं है बल्कि ये दूध भी देती हैं, बल्कि इनके होने से हमारी सामाजिक पूर्ति भी होती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें।
दोस्तों, चौरासी लाख योनियों में सफ़र करके आप अंतिम योनि के रूप में, गौ के रूप में धरती पर जन्म लेते हैं, गाय के माता के रूप में। तो लाखों योनियाँ को जो पड़ाव है जहाँ आत्मविश्वास विश्राम करके आगे की यात्रा शुरू करते हैं। दोस्तों, गाय का कोई भी अपशगुन नहीं होता। जिस भूभाग पर, मकान पर बनाना हो, वहाँ पर अगर आप पंद्रह दिन के लिए गाय का बछड़ा बाँध दे गाय सहित तो वह जगह पवित्र हो जाता है। भूभाग में बहुत सारी आसुरी शक्तियों का नाश हो जाता है, क्योंकि गाय में सकारात्मक ऊर्जा का भंडार भरा रहता है। गाय का मार्ग रोकना, अगर कहीं से भी गाय मार्ग रोक दे तो काफ़ी अच्छा माना जाता है, यानी आपका कार्य वो होकर ही रहेगा। बछड़े का दर्शन हो जाए एक साथ गाय और बछड़े का कहीं यात्रा करते समय तो आपकी यात्राएँ सफल होंगी, सफलता मिलेगी। और अगर आपके घर के आसपास गौ माता घूम रही हो तो इसका मतलब है कि आपके घर से सारी संकटें आपके दूर होने वाले हैं। समृद्धि पूर्वक जीवन में सुख मिलेगा। गाय के समीप अगर आप जाते हैं और सकारात्मक रोग, कफ, खांसी, सर्दी, जुकाम आदि का आना बंद हो जाता है या इनके लिए विशेष रूप से कम हो जाते हैं। अगर आप गाय को की अचानक गाय आपके पूंछ मार दे तो बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। और काली चितकबरी गाय का ऐसा करना तो और भी ज़्यादा माना जाता है। पंचगव्य हो जो होते हैं वो कई रोगों में लाभ देते हैं गाय के। पंचगव्य क्या होता है? गाय से दूध, दही, बंद, मूत्र और गोबर, इन सभी चीज़ों को शरीर के रोग निरोधक क्षमता को बढ़ाकर रोगों को दूर करने वाला माना जाता है। दोस्तों, आज के समय में लोग गौ माता की पूजा करने के बजाय उनका सही उपयोग करने के बजाय उनको अपमानित करना ज़्यादा पसंद करते हैं। दोस्तों, इसलिए बिल्कुल भी गाय को अगर आप रविवार के दिन रोटी देने के साथ साथ अगर उन्हें विशेष वस्तुएँ और भी खिला दें तो लाभ होता है। रोटी तो रविवार के दिन आप खिलाते ही होंगे। रोटी के साथ साथ आप रोटी में गुड़ और काला तिल डाल के अगर आप खिलाएँ तो विशेष लाभ होता है। सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। जीवन में यशमान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, बता दें कि गौ माता को रविवार के दिन रोटी तो कम से कम खिलाना ही चाहिए। अगर आप रोटी ना खिला सकें तो रोटी के साथ साथ आप थोड़ा सा गुड़, काला तिल और थोड़ा सा घी आप डाल के या फिर आप मीठी वस्तु में जैसे कि शक्कर भी डाल के खिला सकते हैं। आपको समृद्धि की प्राप्ति होगी, आपके घर में बरकत होने लगेगी, गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता। और हमारे बुजुर्ग हमेशा से कहते आए कि गाय को रोटी खिलानी चाहिए, लेकिन समय स्थिति के चलते गाय की सेवा हर कोई नहीं कर पाता, लेकिन कम से कम रोटी तो ज़रूर आप खिला सकते हैं। रविवार के दिन अगर आपके घर आसपास कहीं पर भी गाय आए, आपके घर के आसपास आए या फिर आपके आसपास कहीं गौशाला या कहीं आसपास हो, तो आप चुपचाप जाके गाय को रोटी के साथ थोड़ा सा गुड़, काला तिल, घी डाल के खिला दें। या फिर आप चाहें तो आप थोड़ा सा घास ले लें, घास में रोटी डाल लें, रोटी डालने के बाद थोड़ा सा गुड़ और मिश्री डाल के चुपचाप आप जाकर गाय को खिला दें, विशेष लाभ होता है, खासकर रविवार के दिन। रविवार के दिन अगर आप रोटी में गुड़ और तिल से बने लड्डू अगर डाल के खिला दें तो विशेष लाभ होता है। या फिर आप गुड़ में थोड़ी सी आप हल्दी, थोड़ा सा काला तिल, थोड़ा सा आप घी और थोड़ा सा गुड़ डाल के रोटी के साथ आप गाय को रविवार के दिन खिला दें तो गरीबी भूल जाएगी, घर का रास्ता, धन ही धन बरसेगा, धन के आने के रास्ते आपके खूब होंगे और जीवन में आप कभी भी धन से संबंधित समस्याओं को नहीं प्राप्त करेंगे। रोडपति भी बन जाते हैं करोड़पति। तो आप रविवार के दिन रोटी के साथ आप गुड़ और तिल और घी, थोड़ा सा हल्दी और थोड़ी सी मिश्री या फिर आप चाहें तो गुड़ ही डाल के खिला दें तो विशेष लाभ होता है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय सूर्यदेव, जय गौ माता।